दोस्तों स्वागत है आपका Technical Dilshad यूट्यूब चैनल में। अगर आप paytm UPI ऐप से पैसे भेजते हो, पैसे मंगवाते हो, paytm UPI से आप पैसों का लेन देन करते हैं, तो ऐसे में आप जब भी पैसे भेजते हैं तो आपको एक UPI pin डालना होता है, या फिर आप नॉर्मली जब आप पेटीएम से अपना बैलेंस चेक करते हैं तब भी आपको paytm UPI में एक UPI pin डालना होता है। लेकिन अगर आप अपना UPI pin भूल गए हैं, बार बार जब भी आप अपना पेटीएम ऐप में UPI pin डाल रहे हैं तो आपका जो UPI pin है वो गलत बता रहा है, तो ऐसे में आप paytm UPI pin को चेंज कर सकते हैं। इस video में मैं आपको यही बताने वाला हूं how to change paytm UPI pin या फिर paytm UPI pin change kaise karen. तो जल्दी से video को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर अपना पेटीएम ऐप को ओपन कर लेता हूँ। पेटीएम ऐप ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस यहाँ पर आ चुका है। अब मैं यहाँ पर टू बैंक अकाउंट पर टच करता हूँ। टू बैंक अकाउंट पर टच करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है। अब यहाँ पर मेरे पेटीएम ऐप में केवल एक ही बैंक कनेक्ट है, इसलिए मैं यहाँ पर अगर टू सेल्फ पर टच करूंगा तो यहाँ पर कुछ भी शो नहीं हो रहा है। या फिर आप ऐसा कर सकते हैं, टू सेल्फ अकाउंट पर टच करने के बाद आप यहाँ पर सेटिंग्स पर टच कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको वो अकाउंट दिखाई देगा जो आपने पेटीएम से लिंक कर रखा है। अब हम उस बैंक पर टच करेंगे जो हमारे paytm UPI से लिंक है। मैं यहाँ पर टच करता हूँ तो यहाँ पर अब हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है। यहाँ पर हम बैलेंस चेक कर सकते हैं, UPI pin change कर सकते हैं और नीचे यहाँ पर हमारी जो अकाउंट की डिटेल है वो आ चुकी है। सबसे पहले तो हम यहाँ पर चेक बैलेंस पर टच करते हैं और देखते हैं जो पिन हमारे याद है वो काम कर रहा है या नहीं। तो जो पिन हमें याद है वो ठीक से काम नहीं कर रहा है। यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है incorrect UPI pin enter too many time. अब यहाँ पर हमें अपना UPI pin change करना है क्योंकि हम अपना UPI pin भूल गए हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर सबसे पहले चेंज पर टच करेंगे। चेंज पर टच करने के बाद अब यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है। अब हमसे यहाँ पर डेबिट कार्ड के लास्ट के छह अंक मांग रहा है और यहाँ पर हमारा जो डेबिट कार्ड है उसकी एक्सपायर डेट और एक्सपायर मंथ मांग रहा है। लेकिन हमें अपने डेबिट कार्ड के लास्ट के छह अंक नहीं पता और ना ही हमें लास्ट का जो एक्सपायर डेट है वो भी हमें नहीं पता है, क्योंकि हमने जो UPI id बनाई थी वो अपने वर्चुअल डेबिट कार्ड से बनाई थी और वर्चुअल डेबिट कार्ड हमने इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की मोबाइल बैंकिंग से बनाया था। तो अब हमें अपने डेबिट कार्ड के लास्ट के छह अंक पता करने के लिए करना क्या होगा, सबसे पहले तो अपने आईपीपीबी मोबाइल ऐप को ओपन करना है, क्योंकि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की मोबाइल बैंकिंग से ही हमने अपना वर्चुअल डेबिट कार्ड बनाया था। तो यहाँ पर हम फिंगरप्रिंट से इसे अनलॉक कर देते हैं। अब इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की मोबाइल बैंकिंग हमारे सामने कुछ इस तरह से ओपन हो चुकी है। अब मैं यहाँ पर स्क्रॉल करूंगा और यहाँ पर डेबिट कार्ड का फीचर मुझे दिया गया है। मैं यहाँ पर टच करता हूँ तो उसके बाद यहाँ पर आप हमारा वर्चुअल डेबिट कार्ड देख सकते हैं।
व्यू कार्ड डिटेल्स पर टच करने के बाद हम यहाँ पर अब एक एम पिन डालेंगे। तो जल्दी से मैं यहाँ पर अपना एम पिन डाल लेता हूँ। एम पिन डालने के बाद हम यहाँ पर कंफर्म पर टच करेंगे। अब हमारा जो कार्ड है वो हमारे सामने शो हो चुका है। कार्ड की एक्सपायरी डेट हमारे सामने यहाँ पर आ चुकी है और सीवीवी नंबर भी हमारे सामने यहाँ पर आ चुका है। अब हम यहाँ पर इसका या तो एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर हम इस डिटेल को नोट करके रख सकते हैं। तो यहाँ पर अब मैं अपने मोबाइल के होम पेज में आ जाता हूँ और यहाँ पर अब मैं अपने पेटीएम ऐप को ओपन कर लेता हूँ। अब हमें अपने एटीएम कार्ड के लास्ट के छह अंक पता चल गए हैं। मैं यहाँ पर जल्दी से डाल लेता हूँ और यहाँ पर मैंने एक्सपायर मंथ और एक्सपायर ईयर भी डाल दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पर प्रोसीड पर टच करना है और अब आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा। वो ओटीपी वेरीफाई होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर राइट के निशान पर टच करना है। अब यहाँ पर आपको छह अंकों का एक UPI pin set कर लेना है। ध्यान रहे जो आप UPI pin set करेंगे वो आपको याद रखना है, क्योंकि इस पिन की बार बार जरूरत पड़ती है जब भी आप ट्रांजेक्शन करते हैं। तो जल्दी से मैं अपने छह अंकों का यहाँ पर एम पिन सेट कर लेता हूँ। अब मैंने यहाँ पर अपना छह अंकों का एम पिन सेट कर लिया है। अब मैं यहाँ पर नीचे राइट पर टच करता हूँ और दोबारा वही छह अंकों का एम पिन हमें यहाँ पर कंफर्म करना है। अब हमने यहाँ पर अपना एम पिन कंफर्म कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पर राइट के निशान पर दोबारा टच करना है और यहाँ पर थोड़ा सा समय लगेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो UPI pin है वो सक्सेसफुल चेंज हो चुका है। हमारे पास ऊपर यहाँ पर मैसेज भी आ चुका है। अब हम यहाँ पर चेक बैलेंस पर अगर टच करेंगे तो चेक बैलेंस पर टच करने के बाद अब हम अपना UPI pin यहाँ पर एंटर करेंगे और UPI pin एंटर करने के बाद राइट के निशान पर टच करने के बाद अब आप देख सकते हैं हमारा जो बैलेंस है वो सक्सेसफुल चेक हो चुका है और हमारा paytm UPI pin भी चेंज हो चुका है। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल Technical Dilshad को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के आइकन को दबा दीजिए। हमारी यह वीडियो देखने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।